नमस्कार दोस्तो आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे गुरू ग्यान अर्वेदा चैनल में दोस्तो आज हम लेकर आए हैं एक महत्पूर जनकारी जिसका इस्तमाल करके हम सभी अनेक रोगों से छुटकारा पास जगते हैं इसमें अनेक परकार के बिटामिन पाए जाते हैं जो हमारे सरीर को स्वष्ट बनाए रखने में बहुत ही मदद करते हैं तो आए जानते हैं सहजन यानी सयन से होने वाले बेनिफिट के बारे में दोस्तो जानने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सस्क्राइब कर दिजिए और बगल में दिख रहे बेल आइकन को प्रेश कर दिजिए ताकि हर एक नए नए जनकारी आप सभी के पास पहुँचती रहे दोस्तो सहजन में बिटामीने और बिटामीन सी अधिक मात्रा में पाई जाती है इसका प्रती दिन खाने से बुरापा दूर रहता है और आखों की रोशनी हमेशा के लिए बनी रहती है और सरीर भी स्वश्त रहता है दोस्तो या सर्दी जुकाम से लड़ने में बहुत ही मदद करता है इसके लिए इसके पत्तों को पानी में उबाल कर उबले हुए पानी का भाफ लेने से सर्दी जुकाम में बहुत ही लाभ मिलता है इसके अलावा यह कांदर्ध में बहुत ही लाफ पहुंचाता है, इसके लिए सहजन के पत्यों का रष एक से दो बूंध कान में डालने से कांदर्ध बिलकुल ही ठीक हो जाता है सहजन दात दर्द या दातों के कीड़े निकालने में बहुत ही मदद करता है इसके लिए सहजन के छाल के काड़े बना कर कुला करने से दातों का दर्द में बहुत ही राहत मिलता है और दातों से कीड़े भी निकल जाते हैं इसके सासत या पेट समंधी रोगों में बहुत ही कारिगर साबित होता है इसके लिए इसके पतों का रस पीने से पेट के कीड़े या चिल नश्ठ हो जाते हैं और उल्टी दस्ट जैसे समच्चाo को रोखता है साथी इसके पत्तों का साग बनाकर खाने से कब्ज जैसी समस्या भी दूर रहती है वहीं इसका जूस गर्भवती महिलाएं सेवन करती हैं तो डिलबरी में होने वाली सारी समस्याएं दूर हो जाती है और डिलबरी हो जाने पर मा को कौम तकलीफ होती है इसके अलावा सहजन के पतियों को पीश कर घाव या सूजन वाले एस्थान पर लगाने से घाव में बहुत ही जल्द राहत मिलता है सहजन की पतियां सरदर्द में राम बान की तरह काम करता है इसके लिए इसके पतियों को पीश कर सर पर लिप लगाने से सरदर्द में बहुत ही लाव मिलता है इसके अलावा सहजन मोटापा को दूर करने में बहुत ही मदद करता है इसका जूस रोजाना पीने से मोटापा धीरे धीरे दूर हो जाता है इसके साथ ही या हाई प्रेशन को दूर करने में बहुत ही काम करता है इसके लिए सहजन के पतियों का जूस प्रती दिन सेवन करने से हाई प्रेशन नियंत्रित रहता है सहजन के पतियों का काड़ा जोडो का दर्ध घठी या लकवा सूज अन पत्री जैसे रोगों को दूर भगाने में बहुत ही मदद करता है तो दोस्तों ये थे सहजन यानि सहियन के फायदे तो दोस्तों या जनकारी आप लोगों को कैसी लगी लाइक कमेंट करके जरूर बताए और अच्छा लगे तो अपने दोस्तों में सेर केजिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए भी मिलते हैं